इफको चॉक टावर के पास शल्ती कार में आग लगने का मामला सामने आया है गुरुग्राम से मामला मौके पर दमकल विभाग की टीम जो है वो पहुंची है पोलिस की टीम भी मौके पर पहुंची है कार में आग लगने से हाईवे पर लंबा जाम लगा है फिलाल किसी के हताहत होने की तो कोई खबर नहीं है जाम से निजात दिलाने के लिए रूट जो है वो डाइवर्ट किया गया है गुरुग्राम का ये मामला जहां एक इफको चॉक टावर के पास एक कार में आग लग गई है और देखे पुलिस और दमकल विभाग की टीम भी मौके बर पहुँची है हाईवे पर कार में आग लगने की वज़ह से लंबा जाम लग गया और जानकारी ये भी मिल रही है कि इस दुरगटा में कोई हताहत नहीं हुआ है लेकिन गाडी में आग लगने की वज़ह से जो लंबा जाम लगा है उसको हटाने के लिए भी प्रयास यहाँ पर शुरू कर दिये गए थे और ये देखे तस्वीरे भी एक्स्क्लूजिव तस्वीरे जो है वो सामने आ गई है अचानक से चलती कार में आग लगने का ये मामला है गुरुगराम से तस्वीरे सामने आई है जब इफको चौक पर अचानक से चलती कार में आग लग गई मौके पर दमकल विभाकी गाडिया पहूँची है इसाथ पर काबु पाया गया है इसके साथी पुलिस टीम भी मौके पर पहुँच गई है चलती कार में अचानक से आग लगी है विशेश समवदाता गुल्शन ग्रोवर मेरे साथ जुड़ गए है गुल्शन अब क्या जानकारी इस मामने पर कैसे लगी ये आग अचिक कारनों का नहीं सपता चल पाया है लेकिन गुर्वराम के इसको चौक सावर के पास चलती गाड़ी में आग लगी है और पहले कार के बॉलनट से दुवा निकला और जैसे ही गाड़ी चालत ने आगे बॉलनट से दुवा निकलता हुआ देथा तुस्के परिवार से चाहिक का रहा है पूरी प्रजाम हो जया है क्योंकि दिल्ली जैपूर प्रत्वे हाइवे जिसे नेशनल हाइवे 48 कहा जाता है तो की लाकों वहान इस हाइवे पर कलते हैं और ऐसे में आज लगने से इस लंबा जाम जो है उचको मिला फिलाज ट्रैपिक पुलिस ने रोर को जो है वो डाइव लगी थी उचाड़ी को अजली घनीमत यहीं कि कोई हताहत इसमें नहीं हुआ लेकिन गाड़ी यहां पर पूरी तरीके से जल चुकी है बहुत शूक्रिया गुल्षन तमाम जानकारी देने के लिए तो इसको चौक का यह मामदा है और इसकी मूज़ा से रूट भी डायवर करना पड़ा है क्योंकि तरक ये जो दुर्घटा हुई है कार जली की जो खबर आई है उसके बाद जान जो है वहाँ पर लगने लगा था आई हलुर्ण राई फопर आई है क्या था उलिआप सहता हुई हुई है कज से आई है जाय है अ फिसक दे बादाल नहीं एाई जया प्रादś decision जाने कर मिए अपैस कर दो है